दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे 8 अप्रैल 2021 आज के लव राशिफल की। आज आपकी लव लाइफ, आपकी मैरिड लाइफ कैसी रहेगी, आपके रिलेशनशिप की स्थिति कैसी रहेगी, आइए जानते हैं। दोस्तों लव राशिफल शुरू करें उससे पहले आपको बता दें, हमारा लव राशिफल चंद्र राशि यानी मून साइन के अनुसार होता है। उसी के अनुसार इस लव राशिफल को देखें व सुनें। अगर आपको चंद्र राशि पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। आइए शुरू करते हैं आज का लव राशिफल। दोस्तों आज चंद्रमा कुंभ राशि में रहेंगे और राहु के नक्षत्र शतभिषा में रहेंगे। शतभिषा के चंद्रमा आज आपके लिए क्या नुकसान करने वाले हैं, कैसी स्थिति निर्मित करने वाले हैं, आइए जानते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के बारे में। मेष राशि वालों, आपकी राशि से ये चंद्रमा एकादश भाव में जरूर रहेंगे। आज प्रेम संबंधों में कोई नया प्यार शुरू हो सकता है। आज अगर सिंगल हैं तो किसी को प्रपोज कर सकते हैं या कोई आपको प्रपोज कर सकता है। स्थिति तो बहुत अच्छी है, लेकिन ज़्यादातर संभावनाएं बनेंगी कि आज कंफ्यूज रहेगा आपका पार्टनर। आप जिसे प्रपोज करेंगे वो थोड़ा सा आपको बोल तो देगा लेकिन कंफ्यूजन में रहेगा कि प्यार करना चाहिए नहीं करना चाहिए, ये चीज़ जरूर रहेगी। शायद हो सकता है उसे अपने एक्स की ज़्यादा याद आ रही हो या एक्स को लेकर के ज़्यादा सोच रहा हो, तो या बीते दिनों में उसके साथ में कुछ ऐसा गलत हुआ है जिस बारे में वो सोच सोच के थोड़ा सा परेशान है। लेकिन यहाँ पर रिलेशनशिप के लिए देखा जाए तो थोड़ा सा समय ऐसा रहेगा जिसमें कंफ्यूजन रहेंगी। बातचीत करते समय आपके पार्टनर ज़्यादातर कंफ्यूज रहेंगे, ये स्थिति बनेगी और डरे हुए रहेंगे, कुछ एक अलग सा भय होगा उनके अंदर जो वो बता नहीं पाएंगे आपको। और उसके साथ साथ देखा जाए तो ये स्थिति बनती हुई नजर आएगी कि आपके आज शादी को लेकर के बातचीत हो या आपके पार्टनर आज आपसे कोई गिफ्ट मांग लें और आज वो अपना अधिकार जताएं आपको। आपको मैरिड लाइफ में स्थिति नजर आएगी कि आपको मैरिड लाइफ में बहुत ज़्यादा पार्टनर से प्यार मिलेगा, स्नेह मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। उसके साथ साथ देखा जाए तो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आज स्थितियां ऐसी हैं कि बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन के साथ साथ आज कोई धोखा भी दे सकता है या कोई ब्लॉक कर सकता है, आपके पार्टनर आपको ब्लॉक कर सकते हैं, ये भी स्थिति है। उसके साथ साथ ज़्यादातर ऐसी स्थिति भी नजर आएंगी कि एकदम से कोई व्यक्ति आपको बहुत ज़्यादा याद करने लगे, एकदम से आपके लिए पागल हो जाए, ये भी स्थिति नजर आएगी। लेकिन यहाँ पर आपके लिए बहुत ज़्यादा संभावना है कि आज का दिन ज़्यादा अच्छा नहीं जाएगा, मन अशांत रहेगा एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में। दोस्तों बात कर लेते हैं वृषभ राशि वालों की।
वृषभ राशि वालों, आपकी राशि से दसम भाव में ये गोचर आज ये दर्शाता है कि आज वो इतने ज़्यादा कार्य क्षेत्र में व्यस्त हो जाएंगे, इतने अपने काम में व्यस्त हो जाएंगे, जिस वजह से वो आप पर ध्यान नहीं दे पाएंगे। आज के दिन मैरिड लाइफ में थोड़ी सी प्रॉब्लम बनेगी और उसके साथ साथ आज उनकी फैमिली की वजह से कोई प्रॉब्लम आपकी लव लाइफ में बन सकती है। आज के दिन वो आपको ये भी बोल सकते हैं कि घर वाले नहीं मान रहे हैं मैरिज के लिए, अगर मैरिज के लेकर मैरिज को लेकर के बातचीत कर रहे हैं ऐसी स्थिति में। और ऐसी स्थिति भी बनती है कि बहुत ज़्यादा आज वो अपने काम का जो प्रेशर है उनके ऊपर, उसकी वजह से आपको भरा बोल, कोई बहुत ज़्यादा बुरा बोल दें, भला बुरा बोल दें, तो ऐसी स्थिति भी बनेगी। तो बहुत अधिक मात्रा में ये भी शुरुआत है कि कोई नया प्यार आपको मिल सकता है एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में, कोई नई दोस्ती बन सकती है, ये भी स्थिति बनेगी। आज अगर आप पार्टनर से मिलने की जिद करते हैं तो परेशानी बन सकती है। दोस्तों बात कर लेते हैं मिथुन राशि वालों की। मिथुन राशि वालों, आपकी राशि से चंद्रमा नवम भाव में रहेगा। आज प्यार स्नेह तो बढ़ेगा, लेकिन आज के दिन अगर आप शादी को लेकर के चर्चा करते हैं या मैरिड लाइफ में कोई प्रॉब्लम को सुलझाने का प्रयास करते हैं तो और ज़्यादा उलझती हुई नजर आएगी। और आज अगर शादी पक्की होती है आपकी तो हो सकता है कि आपका रिश्ता बहुत जल्दी टूट जाए या आपका बहुत ज़्यादा दिमाग खराब हो जाए उस रिश्ते में, आपका विश्वास तोड़ दे पार्टनर, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में चला जाए, ये भी स्थिति बनेगी। या उसके एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर रहे थे तो आज आपका पार्टनर आपसे बता सकता है कि ऐसा ऐसा कि आपके रिलेशनशिप में रहने के बाद में हम लोगों की लव लाइफ में कोई तीसरा भी आया था और हमने ये बात आपसे छिपाई थी, ये भी आज बता सकता है। दोस्तों बात कर लेते हैं कर्क राशि वालों की। कर्क राशि वालों, आपकी राशि से अष्टमस्थ रहेंगे। आज का दिन सबसे ज़्यादा खराब है। आज के दिन ब्रेकअप हो सकता है, बहुत ज़्यादा मानसिक अशांति होगी। आज पार्टनर नकारात्मकता की ओर जाएगा, किसी प्रकार से ऐसा लगेगा कि तंत्र मंत्र की स्थिति है या कोई बहुत नेगेटिव ऊर्जा उसे प्रभावित कर रही है। आज आप पार्टनर से बातचीत भी करेंगे तो उसे आपसे बातचीत करने में कोई दिलचस्पी नहीं होगी, वो आपको इग्नोर करना चाहेगा और ज़्यादातर आपसे खास करके वीडियो कॉल पर तो आज बात बिल्कुल भी नहीं करना चाहेगा। आज ज़्यादा इमोशनल होते हैं या पार्टनर के सामने रोते हैं तो ब्रेकअप भी हो सकता है, ब्लॉक भी किए जा सकते हो। खास करके एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आज बीती बातों की वजह से परेशानी बन सकती है। और आज के दिन में बहुत ज़्यादा सिंगल जो लोग हैं उन्हें बहुत ज़्यादा गुस्सा और बहुत ज़्यादा परेशानी रहेगी। आज आपको प्यार नहीं मिलने वाला। आज के दिन किसी को प्रपोज करते हैं तो वो आपकी इंसल्ट भी कर सकता है, ये स्थिति बनेगी।
आज के दिन पार्टनर से मुलाकात न करें और शादी में, मैरिड लाइफ में थर्ड पार्टी की प्रॉब्लम से आज परेशान रह सकते हैं। दोस्तों बात कर लेते हैं सिंह राशि वालों की। सिंह राशि वालों, आपकी राशि से चंद्रमा सप्तमस्थ रहेंगे। सप्तम भाव के चंद्रमा आज के दिन देखिए राहु के नक्षत्र में है, तो आज कंफ्यूजन रहेंगी, बीती बातों की वजह से परेशानी रहेंगी, एक अंधेरा सा छा जाएगा, क्या करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, क्या कैसे करें, कैसे पार्टनर को समझाएं, कैसे उन्हें गलतफहमी उनकी दूर करें। ऐसा मन करेगा कि क्या कर रहे हैं हम, बहुत ज़्यादा गुस्सा भी आएगा, गलतफहमी दूर नहीं कर पा रहे हैं, कैसे समझाएं, ये सब चीज़ें कंफ्यूजन में बहुत ज़्यादा परेशानी आएगी। तो राहु के नक्षत्र में रहने की वजह से चंद्रमा परेशानी देगा, मानसिक अशांति देगा, चाहे वो लव लाइफ हो, मैरिड लाइफ हो या एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की स्थिति हो। रिलेशनशिप में प्रॉब्लम तो आज रहेंगी, खास करके बीती बातों की वजह से परेशानी रहेंगी, गलतफहमियों की वजह से परेशानी रहेंगी। इसे दूर करने का प्रयास आपका असफल रहेगा, ये सबसे बड़ी वाली दिक्कत रहेगी। इसलिए बहुत संभल के आप कोई भी कार्य कीजिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। दोस्तों बात कर लेते हैं कन्या राशि वालों की। कन्या राशि वालों, आपकी राशि से षष्ठम भाव में ये गोचर ये दर्शाता है कि आज के दिन थर्ड पार्टी आपके प्यार में आ सकती है, आपके रिलेशनशिप में आ सकती है। आज आपका पार्टनर आपसे दूर होने लगेगा, आज आपका पार्टनर किसी तीसरे पर ध्यान देने लगेंगे, आज आपके पार्टनर एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में जा सकते हैं, किसी थर्ड पार्टी से परेशान भी किए जा सकते हैं, या आपके द्वारा अगर कोई पार्टनर पर आरोप लगाए जाते हैं तो उन आरोपों की वजह से वो आपको इग्नोर करेंगे और छोड़ देंगे, ऐसी स्थिति भी बनेगी। आज के दिन बहस करने से कोई नतीजा नहीं निकलेगा और ख़ास करके यात्रा कर रहे हैं अपने पार्टनर के सामने तो बहस या दूसरे लोगों के सामने अपने पार्टनर के साथ में बहस बिल्कुल भी मत कीजिएगा मैरिड लाइफ में खास करके, नहीं तो परेशानी बन सकती है। और आज अगर आपने बहस दो चार लोगों के बीच में कर ली आपके पार्टनर से तो ज़िंदगी भर आपको इसी बात के ताने सहने पड़ेंगे। या बीते दिनों ऐसा कुछ किया है तो आज उसके ताने बहुत ज़्यादा सहेंगे और बहुत ज़्यादा परेशान होंगे, ये स्थिति है। बात कर लेते हैं तुला राशि वालों की। तुला राशि वालों, आपकी राशि से चंद्रमा पंचमस्थ रहेंगे और आज देखा जाए तो आपको बहुत ज़्यादा प्यार मिलेगा। आज किसी को प्रपोज कर सकते हैं, लेकिन आज एक बात ध्यान रखिएगा कि जिसे प्रपोज करेंगे ना वो व्यक्ति आपको जल्दी छोड़ सकता है, ये संभावनाएं ज़्यादा हैं। जल्दी आपको छोड़ करके जा सकता है, ये भी संभावनाएं हैं। उपहार, गिफ्ट इत्यादि दे सकता है आज आपका पार्टनर, खुश रखने की कोशिश करेगा और प्यार बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन कंफ्यूजन रहेंगी, ये ध्यान रखिएगा। कंफ्यूज व्यक्ति ना कभी भी छोड़ सकता है। कंफ्यूज व्यक्ति आई लव यू बोलने के बाद में भी कुछ भी बोल सकता है, उसके शब्दों को सीरियसली मत लेना।
वो कंफ्यूज रहेगा अपने आप में ही। मैरिड लाइफ में आज पार्टनर प्यार करेंगे और उनके दिमाग में कुछ और भी चलेगा, कुछ बातें छिपाएंगे भी आपसे, ये भी स्थिति बनेगी। आज मुलाकात कर सकते हैं आप और मुलाकात का समय आपका काफ़ी अच्छा रहने वाला है। दोस्तों बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि वालों की। वृश्चिक राशि वालों, आपकी राशि से चतुर्थ भाव में चंद्रमा का गोचर आज बहुत ज़्यादा इमोशनल रहेंगे, पार्टनर की बहुत ज़्यादा याद आएगी। आज किसी के प्रति अगर दिल में फीलिंग है तो उसकी बहुत ज़्यादा याद आएगी। राहु के नक्षत्र में चंद्रमा की स्थिति दर्शाती है कि आज आप कंफ्यूज रहेंगे और आज आप बहुत ज़्यादा बेचैन रहेंगे। आज आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा अपने कार्य में व्यस्त होंगे, इस वजह से आप पर ध्यान नहीं दे पाएंगे। आज के दिन देखा जाए तो पार्टनर गुस्सा कर सकते हैं, पार्टनर आपके लिए अच्छा करना चाहते हैं, पार्टनर आपके साथ में नहीं है तब भी आपके लिए अच्छा ही चाहेंगे, अच्छा ही करेंगे। मैरिड लाइफ में आज कलह की स्थिति बन सकती है। मैरिड लाइफ में जितना हो सके गलत फहमियों को बनने ना देना। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आज प्यार बढ़ेगा और विश्वास बढ़ेगा, ये स्थिति बनेगी। दोस्तों बात कर लेते हैं धनु राशि वालों की। धनु राशि वालों, आपकी राशि से चंद्रमा तृतीय भाव में रहेंगे। आज कोई नई दोस्ती शुरुआत हो सकती है, नया प्यार मिल सकता है, नया कोई पार्टनर दोस्त मिल सकता है और उसके साथ साथ आज किसी पर बहुत ज़्यादा विश्वास हो सकता है। आज के दिन आपको बहुत अधिक मात्रा में प्यार मिलेगा, किसी भी प्रकार से कोई दिक्कत नहीं है। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में भी बहुत ज़्यादा प्यार मिलेगा। आज आपके पार्टनर आपकी कुछ बातें जानना चाहेंगे जो आपने छिपा रखी थी, अपनी भी बातें बताएंगे जो आपने छिपा रख उनने छिपा रखी थी, ये भी स्थिति बनेगी। दोस्तों बात कर लेते हैं मकर राशि वालों की। मकर राशि वालों, आपकी राशि से चंद्रमा द्वितीयस्थ रहेंगे। आज के दिन पार्टनर थोड़े से चिड़चिड़े हो जाएंगे, बात बात पर अभद्रता दिखाएंगे, बहुत ज़्यादा उल्टा सीधा बोलेंगे, ये भी स्थिति बनेगी। उसके साथ साथ ऐसी स्थिति में नजर आएगी कि आपको वो छोड़ने की बातें करने लगें और एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में बहुत ज़्यादा ऐसी स्थिति निर्मित होगी। मैरिड लाइफ में कोई तीसरा व्यक्ति आपके जीवन में परेशानी, आपकी मैरिड लाइफ में परेशानी उत्पन्न कर सकता है। और आज के दिन मन थोड़ा सा बेचैन रहेगा, किसी की याद आएगी, बहुत ज़्यादा किसी की याद में तड़फेंगे। कोई आपको आपके प्यार को ठुकरा देगा आज के दिन, अगर आप किसी को प्रपोज करते हैं या दोस्ती की शुरुआत करना चाहते हैं। अब आपका हाल वही होगा कि ठुकरा के आपको वो व्यक्ति भी खुश नहीं रह पाएगा, आपके प्यार को भी ठुकरा करके वो खुश नहीं रह पाएगा।
दोस्तों बात कर लेते हैं कुंभ राशि वालों की। कुंभ राशि वालों, आपकी राशि में ही चंद्रमा का गोचर ये दर्शाता है कि आज के दिन आप अपने अंदर की गलतियों को बहुत ज़्यादा झांकेंगे। आज आप नकारात्मक हो जाएंगे। आज किसी को प्यार करते हैं, प्रपोज करते हैं या पार्टनर इग्नोर करेगा आज, तो उन सब चीज़ों से परेशान होकर के ये देखेंगे कि क्या हुआ है ऐसा जो मुझे प्यार ही नहीं मिलता है, ऐसा क्या है जो मुझे हर व्यक्ति छोड़ने की सोचता है, मेरे अंदर क्या कमी है। ये बातें बहुत ज़्यादा आपको डिमोटिवेट करेंगी और नकारात्मकता की ओर ले जाएंगी। आप अंदर ही अंदर घुटेंगे, आज घुटन महसूस होगी। इसका कारण आप स्वयं भी हो सकते हैं और आपके पार्टनर की कुछ हरकतें भी हो सकती हैं। इसलिए आज के दिन आपको थोड़ा सा आध्यात्मिकता की ओर बढ़ना चाहिए, पूजा पाठ में संलग्न होना चाहिए और आज का लव टिप्स तो जरूर करना चाहिए। यहां पर देखा जाए तो खास करके प्रॉब्लम मैरिड लाइफ में ही है और बीती बातों की वजह से है। और अगर मुलाकात करते हैं आज के दिन तो और ज़्यादा, अगर आप किसी को डेट कर रहे हैं तो आज के दिन स्थिति खराब हो सकती है। आज के दिन बीती बातें, छिपी बातें बताना भी नुकसानदायक हो सकता है और ज़्यादा छिपाना भी नुकसानदायक हो सकता है। इसलिए सोच समझ के कुछ भी करें। गलत फहमियाँ बहुत ज़्यादा बन सकती हैं और गलत फहमियों का तो कोई इलाज ही नहीं। वहाँ पर तो शांति से अपने शब्दों को अंदर ही कैद कर लो। गलत फहमी अगर बन गई तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम बनती है और गलतफहमी तभी बनती है जब व्यक्ति ज़्यादा बातचीत करता है और फिर वो बातचीत करता ही रहता है, फिर सफाई देता ही रहता है, फिर सफाई मानी नहीं जाती। इसलिए सफाई मत दीजिए, आप चुप हो जाइए। आपकी चुप्पी उन्हें कुछ ना कुछ एहसास करा देगी जिससे उन्हें लग जाएगा कि व्यक्ति गलत नहीं। कई बार होता है ऐसा कि चुप्पी भी कुछ गलत निर्णय लेती है या गलत एक तरह से उनके अंदर भाव जागृत कर देती है, लेकिन ऐसा नहीं होगा। दोस्तों बात कर लेते हैं मीन राशि वालों की। मीन राशि वालों, आपकी राशि से चंद्रमा द्वादशस्थ रहेंगे। आज ब्रेकअप हो सकता है, झगड़े हो सकते हैं, आज थर्ड पार्टी की प्रॉब्लम हो सकती है, आज बहुत ज़्यादा गुस्सा भी आएगा, चिड़चिड़ापन भी आएगा और आज आप किसी को डेट करते हैं, मुलाकात करते हैं तो आपके लिए समय अच्छा नहीं है। आज आपका बहुत ज़्यादा समय खराब हो जाएगा, आज आपकी लव लाइफ अच्छी नहीं जाएगी। मानसिक अशांति तो रहेगी रहेगी, खास करके अगर आप बहुत दूर मिलने जा रहे हैं अपने पार्टनर से, बहुत गहरा प्यार हो चुका है और बहुत दूर की मुलाकात है, तो आज आपके पार्टनर के द्वारा धोखा भी आपको मिल सकता है। आपकी मुलाकात अच्छी नहीं रहेगी, ये स्थिति निश्चित ही बनेगी। दोस्तों यह था आज का लव राशिफल। अब जान लेते हैं आज का लव टिप्स, आज का उपाय। आज के लव टिप्स में क्या करना है आपको? आज के लव टिप्स में आपको एक तांबे का लोटा लेना है, उसमें जल भरना है और उसके बाद में थोड़े से काले तिल डाल करके शिवलिंग पर चढ़ाना है, जाकर के भोले बाबा पर चढ़ाना है। शिवलिंग पर रुद्राभिषेक की तरह आप आराम से महामृत्युंजय मंत्र बोलते हुए या ओम नमः शिवाय का जप करते हुए ये जल चढ़ाइए। निश्चित रूप से आपको आज बहुत लाभ मिलेगा और आपके लिए राहु की जो राहु के नक्षत्र में चंद्रमा की स्थिति है वो ठीक हो जाएगी। तो आज का लव टिप्स ये था, आज का उपाय ये था। अगर आपको है लव टिप्स और आपका लव राशिफल पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें। इंस्टाग्राम पर फॉलो करने के लिए और Facebook पेज पर फॉलो करने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन दिए गए हैं। Facebook पेज पर बहुत जल्दी लाइव आकर के आपके निःशुल्क आपको जानकारी देने का प्रयास करेंगे, आपके लव लाइफ के बारे में निःशुल्क बताने का प्रयास करेंगे। तो Facebook पेज पर जरूर जाइएगा और Facebook पेज को फॉलो कीजिएगा। उसके साथ साथ दोस्तों आपको बता दें, अगर आप दुर्गा सप्तशती का पाठ करवाना चाहते हैं किसी भी समस्या के समाधान हेतु तो आप अभी भी संपर्क कर सकते हैं। एक दिन का पाठ अभी भी आप करवा सकते हैं, एक दिन के पाठ की बुकिंग जारी है। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।